सभी साथियों को मेरा नमस्कार। मैं Nirmal Kumar आज के इस कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं। आप सभी साथियों के साथ जो आज जानकारी हम शेयर करने जा रहे हैं वो फसल बीमा को लेकर के उस श्रेणी के किसान जो कोऑपरेटिव केसीसी से ऋणी नहीं है, जिनका कहीं से भी ऋण लिया हुआ नहीं है, उन किसानों के लिए एक सूचना हम आपके बीच में लेके आ रहे हैं। गैर ऋणी किसानों ने जो अपने ई मित्र से फसल का बीमा करवाया था, उस फसल का प्रीमियम कटने के बाद में उस पॉलिसी को बीमा कंपनी ने रिजेक्ट कर दिया। उसके पीछे कारण उनकी तरफ से बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन हमारी ये आपत्ति थी कि उन्होंने जिन कारणों को लेकर रिजेक्ट किया है वो कारण सही नहीं है। किसी टेक्निकल गलती की वजह से अगर इस तरीके के किसानों के पॉलिसी अगर रिजेक्ट हुई है तो उनको सुधार करने का अवसर दिया जाना चाहिए, जिसको लेकर के हमारी 27 तारीख को जिला कलेक्टर चूरू के साथ मीटिंग हुई थी। जिला कलेक्टर ने उस मीटिंग के रेफरेंस में एक पत्र एसडीएम तारानगर को लिखा कि आप रबी 2017-18 का फसल रबी 2020-21 की जो गैर ऋणी किसानों की पॉलिसियां हैं उनके रिजेक्ट पॉलिसियों की जांच के लिए आप एक शिविर लगा करके सभी किसानों को सूचना करके आप उसकी जांच करेंगे। ये पत्र एसडीएम तारानगर को लिखा और कल हमारी एसडीएम तारानगर के साथ जो मीटिंग हुई थी उसमें ये तय किया गया कि सोमवार से, मतलब पाँच तारीख से हम जो गैर ऋणी किसानों की जो पॉलिसियाँ रिजेक्ट हुई है सीएचसी सेंटर के माध्यम से और किसानों को सूचना करके उन का सत्यापन करेंगे, उनकी जांच करेंगे कि किन कारणों से हुई है, क्या वास्तव में वो पॉलिसी रिजेक्ट होने योग्य थी या गलत तरीके से या गलत कोई तकनीकी पॉइंट के आधार पे बीमा कंपनी ने उन पॉलिसियों को रिजेक्ट किया है। इसकी सत्यापन के लिए उन्होंने नायब तहसीलदार तारानगर को अधिकृत किया है। लेकिन कल बीमा कंपनी ने एक होशियारी की है। एक तरफ हम मांग कर रहे हैं कि जो पॉलिसी रिजेक्ट की है उन पॉलिसियों को गलत तरीके से रिजेक्ट कर दिया गया है, उनका सत्यापन किया जाना चाहिए कि वो सही तरीके से अप्रूवल की हुई थी या रिजेक्ट गलत तरीके से हो गई, तो उसके सत्यापन की कार्रवाई शुरू होगी पाँच तारीख से। बीमा कंपनी ने रात को कल 31 जनवरी को रिजेक्ट पॉलिसियों का प्रीमियम किसानों के खातों में रिफंड करना शुरू कर दिया। इसलिए आप समझ सकते हैं कि बीमा कंपनियां किसानों को क्लेम देने के मूड में नहीं है, वो प्रीमियम दे करके ही अपनी जिम्मेदारी से मुक्त होना चाहती है, क्योंकि उन्होंने पूरी तरह देख लिया कि चूरू जिले का प्रशासन, राजस्थान की सरकार और भारत की सरकार है, वो दिल्ली और जयपुर में बैठे हुए लोग वो पूरी तरह उनकी तरफदारी में है। उनके जनप्रतिनिधि भी इस मसले पे खुल करके किसानों के पक्ष में या बीमा कंपनी की होशियारियों के खिलाफ बोल नहीं रहे हैं, तो उन्होंने भी इस बात का पूरा फ़ायदा उठाते हुए ये होशियारी की है। हालांकि हमने आज जिला कलेक्टर को एसडीएम के माध्यम से ये ज्ञापन भेज दिया है कि ये प्रीमियम रिफंड करने की प्रक्रिया है ये तुरंत रोकी जाए। इन्होंने पॉलिसियाँ रिजेक्ट अकेली रबी 2020-21 में नहीं की है, खरीफ 2021 में भी की है, 21-20 की रबी में भी बहुत सारे किसानों की पॉलिसियाँ रिजेक्ट की है, खरीफ 2022 में भी पॉलिसियाँ रिजेक्ट की है। 22-23 का जो रबी की पॉलिसियाँ हैं उनको अभी रिवर्ट में डालेंगे, उसके बाद में रिजेक्ट करेंगे। तो इस तरीके की होशियारी के खिलाफ हमें सचेत रहना चाहिए। और मैं जिन किसानों की पॉलिसियाँ रिजेक्ट हो गई, जिन्होंने सीएचसी सेंटर से पॉलिसियाँ करवाई थी और तारानगर क्षेत्र के ख़ास तौर पर, क्योंकि ये जो सत्यापन अभी तारानगर में हो रहा है ये हम चूरू ज़िले के सभी ब्लॉकों में, सभी तहसीलों में जहाँ जहाँ किसानों के इश्यूज हैं, राजगढ़, सरदारशहर, सिद्धमुख, चूरू के, वहाँ भी ये लागू करवाएंगे। तो किसानों से मेरा निवेदन रहेगा कि वो सोमवार से पाँच तारीख को तहसील कार्यालय में अपने दस्तावेज़ लेकर के अपने ई मित्र पे, सीएचसी सेंटर पे जो डॉक्यूमेंट उन्होंने पोर्टल पे अपलोड किए हैं उनकी पीडीएफ बना के या प्रिंट निकलवा करके या उनके अपलोड की कोई आईडी नंबर कोई है तो वो सब लेकर के आप नायब तहसीलदार के ऑफिस में वहाँ जा कर के अपनी तरफ से जो कंप्लेन दर्ज करानी है वो करवाएं और आ, साथ में हमें भी अवगत करवाएं। हालांकि हम वहाँ ऑफिस से अपने आप को अवगत करवा लेंगे कि कितने लोगों का इन्होंने पॉलिसियों को रिजेक्ट किया है, कितने लोग सत्यापन करवाने के लिए पहुँचे हैं। तो सत्यापन करवाने के लिए सभी किसान भाई पहुंचना अपनी जिम्मेदारी जो है वो सुनिश्चित करें। ये जानकारी दूसरे किसान साथी जिन्होंने गैर ऋणी के रूप में सीएचसी सेंटर से बीमा करवाया है वहाँ तक भी पहुँचाए। अभी बीस इक्कीस का है, उसके बाद में खरीफ इक्कीस का भी और उसके बाद में इक्कीस बाईस रबी का भी सारा सत्यापन है वो हम करवाएंगे। और इसके साथ साथ एक निवेदन मेरा ये भी रहेगा कि कल किसान मजदूर भवन तारानगर में अखिल भारतीय किसान सभा की तहसील कमेटी की विस्तृत बैठक होने जा रही है। तो तहसील कमेटी के सभी साथी और प्रत्येक ग्राम कमेटियों से दो दो साथी इस मीटिंग में दोपहर बारह बजे पहुंचने का आप कष्ट करें। यही सूचना देने के लिए आपके बीच में लाइव आकर के ये जानकारी आपके बीच में रखी है। सभी साथियों को धन्यवाद, नमस्कार।